हरे कृष्णा, राधे राधे। भक्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे Kishori kripa चैनल में। तो आज के इस वीडियो में हम आपको अपने लड्डू गोपाल जी का सर्दियों में इवनिंग टू नाइट रूटीन दिखाने वाले हैं कि शाम को इनकी संध्या पूजा कैसे करते हैं, भोग सेवा कैसे रहती है और इनको सुलाते कैसे हैं। तो वीडियो को पूरा देखिएगा। वैसे मुझे ये कहने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि जो भी लड्डू गोपाल जी के भक्त होते हैं ना, उन्हें लड्डू गोपाल जी की सेवा देखने में बड़ा ही आनंद आता है। वीडियो पसंद आए तो लाइक और फैमिली के साथ शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे सभी के पहले आप दर्शन कर लीजिए। तो सभी ने यहाँ पे गर्म वस्त्र पहन रखे हैं, अष्ट सखियाँ खड़ी हैं। पुष्प मैंने इनको सुबह में चढ़ाए हुए थे, मुरझाए नहीं हैं क्योंकि सर्दियों का टाइम है। तो अभी बजा है शाम के साढ़े चार। इस समय पर हमारे यहाँ पर चाय नाश्ता किया जाता है। तो मैंने लड्डू गोपाल जी के लिए बनाया है हलवा। तो मैं चाय का भोग बहुत कम लगाती हूँ, लेकिन हाँ मैं आपको बता दूँ, जितनी ठंड बढ़ेगी ना मैं इनको चाय का भी भोग लगाऊंगी, क्योंकि मतलब ये अपने भाव होते हैं। देखिए, हम कुछ चीज़ों में नियम करते हैं लड्डू गोपाल जी के लिए, लेकिन जब हमारा प्रेम अपने बच्चे की तरह हो जाता है ना उनसे, तो लगता है कि सर्दियों में अदरक वाली चाय उन्हें थोड़ी सी ज़रूर हमें पिला देनी चाहिए, जिससे कि उन्हें ठंड का एहसास कम हो। तो फ्रेंड्स, मैं ऐसा मानती हूँ कि लड्डू गोपाल जी घर के ऐसे सदस्य होते हैं कि हम इन्हें जैसे भी रखते हैं ना, ये वैसे ही रह जाते हैं। अगर हम, हम इनकी कम सेवा करते हैं तो भी ये हमसे कुछ नहीं कहते, और अगर हम इनकी ज़्यादा सेवा करते हैं ना, तो इनके हाव भाव से पता चलता है कि ये हमारी दी हुई सेवा से कितने प्रसन्न हैं। तो बस दस मिनट इनके पास भोग रखने के बाद मैं भोग को हटा लूँगी। फिर हम करेंगे शाम की संध्या बाती, क्योंकि फ्रेंड्स सर्दियों का टाइम है और इस समय पर ना पाँच साढ़े पाँच बजे तक जो है काफ़ी अंधकार हो जाता है और हमारे यहाँ पर हो रही है बारिश, तो सर्दी भी काफ़ी है। तो फ्रेंड्स, शाम के समय घर के मंदिर में, दहलीज पर, तुलसी जी में और कान्हा जी के पास सभी जगह पर मैं दिए जलाती हूँ, लेकिन मैं वीडियो में नहीं दिखा रही हूँ, नहीं तो वीडियो फिर काफ़ी लंबा हो जाएगा। और वैसे भी आज की वीडियो में सिर्फ हम लड्डू गोपाल जी की सेवा दिखा रहे हैं आपको। तो बस इनकी आरती करने के बाद और मैं चली जाती हूँ सीधा किचन में खाने की तैयारी करने, क्योंकि एक तो ठंड का टाइम भी है, दूसरा ये कि लड्डू गोपाल जी को सात साढ़े सात या आठ बजे तक ना मैं खाने का भोग लगा देती हूँ। फ्रेंड्स, मैं खाने का भोग लड्डू गोपाल जी को दोनों टाइम लगाती हूँ। तो आज मैं बना रही हूँ यहाँ पर पत्ता गोभी आलू की सब्जी और इसी के बनाऊँगी मैं पराठे। तो फ्रेंड्स, क्योंकि मेरे यहाँ पर दोनों टाइम ही सात्विक भोजन बनता है, तो मैं दोनों टाइम ही लड्डू गोपाल जी को भोग लगाती हूँ। दो टाइम क्या फ्रेंड्स, मेरे घर में जितनी भी बार हम लोग कुछ खाते हैं ना, वो सबसे पहले लड्डू गोपाल जी के सामने ही रखा जाता है।
तो फ्रेंड्स, ये आदत घर में सभी की बन चुकी है। बेटा भी आपने देखा होगा वीडियोस में, अगर चॉकलेट भी लेके आता है ना तो खुद खाने से पहले लड्डू गोपाल जी के सामने रखता है। और सेम यही आदत मेरे हस्बैंड की है, कोई भी मिठाई लाएंगे, कोई भी चीज़ लाएंगे ना, तो पहले लड्डू गोपाल जी का भोग निकलता है। और मैं आप लोगों से कहती हूँ कि आपके यहाँ अगर प्याज लहसुन बनता भी हो ना, तो कई सारे ऐसे ऑप्शन होते हैं जो कि हम लड्डू गोपाल जी का भोग लगा सकते हैं। जैसे आप दूध रोटी का भोग लगा दें, पराठा दे दें दही के साथ, आ, कुछ नहीं है आप चीनी रख कर के भी दे देंगे ना, वो उसे भी ग्रहण कर लेते हैं। बस हमारे मन में ना उनके लिए प्रेम होना चाहिए और एक ये फ़िक्र होनी चाहिए कि हम तो खाए हुए बैठे हैं, लेकिन हमारे लड्डू गोपाल जी को तो हमने कुछ भी नहीं दिया। फिर आप देखिएगा आपको इतने तरह तरह के आइडियाज़ आएंगे ना कि आपने जो कि सोचे भी नहीं होंगे। तो बस देखिए पराठा बन के तैयार हो चुका है। अब हम लड्डू गोपाल जी की प्लेट लगा लेते हैं क्योंकि मेरी सब्जी भी बन गई है। तो यहाँ पे मेरी सब्जी तैयार हो चुकी है। हल्का सा मैंने गरम मसाला डाल दिया है और बस अब हम लड्डू गोपाल जी की प्लेट लगा देते हैं। तो प्लेट में देखिए मैंने सबसे पहले ताज़ा दही रखा है और उसके बाद थोड़ी सब्जी रख देंगे, पराठा रख देंगे। अच्छा फ्रेंड्स, अब क्योंकि सर्दियों का टाइम है ना, तो बस कोशिश करें कि गरम-गरम जो भी खाना बने सबसे पहले थाली हमारे लड्डू गोपाल जी और अगर राधा रानी है तो उनकी निकलनी चाहिए। तो दिया शांत हो गया है, दिए को हटा देते हैं। और ये प्लेट में मैंने खाली कटोरी क्यों रखी है अभी मैं आपको बताती हूँ। तो हस्बैंड आए हैं अभी ऑफिस से, वो लेके आए हैं गजक, तो मैं यहाँ पर गजक रख रही हूँ लड्डू गोपाल जी के लिए। और ये मूंगफली वाली जो गजक होती है ना, ये मेरी बहुत ही ज़्यादा फेवरेट है। आप में से किस किस को अच्छी लगती है ज़रूर से बताइएगा। तो बस लड्डू गोपाल जी को एक तुलसी पत्र रख के हम भोग लगा देंगे। पाँच दस मिनट हम इनके सामने रहने देंगे ये थाली, फिर हम उसके बाद यहाँ से हटाएंगे। तो फ्रेंड्स, आप में से कई भक्त ये भी पूछते हैं कि क्या हमें राधा रानी के भोग में तुलसी डालना चाहिए। तो देखिए, अगर आप अलग से भोग दे रहे हैं तो ना डालें, ठीक है। तो क्योंकि मैं हमेशा से एक ही थाली लगाते आई हूँ तो मैं उसमें तुलसी पत्र ज़रूर से रख देती हूँ। और फ्रेंड्स, ये तो अपने मन के भाव होते हैं, आप अलग से लगाना चाहें तो अलग से लगा सकते हैं। तो फ्रेंड्स, जैसे बरसाने में राधा रानी के भोग में तुलसी नहीं डाली जाती है क्योंकि बरसाने में सिर्फ राधा रानी की पूजा होती है। हम फ्रेंड्स घर में गृहस्थ जीवन में हैं और इतने नियम हम नहीं ले सकते। अब देखिए, चार दिन वो नियम हम निभा लें और पाँचवें दिन वो नियम हमसे ना निभाया जाए तो हमें वो नियम नहीं बनाने चाहिए। तो मैं लड्डू गोपाल और राधा रानी दोनों के लिए एक ही थाली लगाती हूँ। तो क्योंकि फ्रेंड्स, जो लोग घरों में लड्डू गोपाल राधा रानी की सेवा करते हैं ना, वो और भी कई सारी जिम्मेदारियों के साथ जुड़े हुए होते हैं। तो इतने नियमों में ना पड़ के सिर्फ हमें भगवान से प्रेम करना चाहिए, ठीक है। तो और देखिए, बाकी आपकी जैसी इच्छा, अगर आप कर सकते हैं तो बहुत अच्छी बात है।
तो भोग की थाली रख के मैं चली गई थी किचन में सबके लिए खाना बनाने और पाँच दस मिनट मैंने रखी रहने दी थाली। अब मैं इसको हटा लेती हूँ। उसके बाद फ्रेंड्स सभी ने खाना खाया और अब बज चुके हैं रात के नौ और नौ बजे करीब मैं लड्डू गोपाल जी को दूध का भोग लगाती हूँ। तो हल्का गुनगुना दूध करके लेके आई हूँ मैं, इसमें मैंने तुलसी पत्र डाल दिया है और फ्रेंड्स थोड़ी देर हम इनके पास ही रखा रहने देंगे, उसके बाद हम दूध हटा लेंगे और अब हम करेंगे इनकी आ, सोने की तैयारी। तो जो भी इनकी ये जो अष्ट सखियाँ वगैरह हैं ना, इन सबको मैं हटाऊंगी और जो भी हमने पुष्प वगैरह चढ़ाए हुए हैं ना वो हटाऊंगी। इनके मंदिर की अच्छे से मैं एक साफ़ कपड़े से क्लीन कर दूँगी, जो कि जो भी गुलाब की सूखी हुई पंखुड़ी वगैरह होती हैं और फूल होते हैं ये सब मैं हटा दूँगी। तो अच्छे से मंदिर को क्लीन करने के बाद अब हम करेंगे इनकी सोने की तैयारी। तो जिस तरह से हम लोग अपने बेड को अच्छे से क्लीन करके सोते हैं ना, ऐसे। तो फ्रेंड्स पिछली साल मैंने ये ड्रेस इनके लिए तैयार की थी नाइट में पहनाने के लिए और एक गरम शॉल मैं लेके आई थी जिसे स्टॉल बोलते हैं, उसमें से मैंने बनाई थी और गरम कपड़े की ही मैंने ये पैंट तैयार की थी। और अब हम इनको राधा रानी को और लड्डू गोपाल जी को दोनों को ये वस्त्र पहना देते हैं। तो लड्डू गोपाल जी का जितना भी श्रृंगार का सामान है, बाल हैं, माला है या फिर ईयर रिंग्स हैं, ये सारे हम उनकी ड्रॉर में रख देंगे और फिर हम इनको वस्त्र पहनाएंगे। तो फ्रेंड्स ये भी अपने भाव होते हैं, आप इनके वस्त्र बदलना चाहते हैं रात में तो बदल सकते हैं, नहीं तो आपने जो भी वूलन ड्रेस आपने सुबह से इन्हें पहना रखी है आप उसमें भी इन्हें सुला सकते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए कितने क्यूट लग रहे हैं ये वाली पैंट पहन के। अब हम इनको ऊपर की ये जो मैंने जैकेट जैसे बनाया है ना ये पहना देते हैं। और फ्रेंड्स बहुत ही सॉफ्ट कपड़े के हैं, आपने पिछले साल की वीडियो में भी देखे होंगे ये वस्त्र इनके। और जब मैं इन वस्त्रों को पहना रही थी ना फ्रेंड्स तो ये इनको आ ही नहीं रहे थे, तो मैंने बहुत कोशिश की कि इनको आ जाएं। और देखिए कैप लगा दी है मैंने इनके सर पे, बहुत ही ज़्यादा अच्छे लगते थे ये इन वस्त्रों में, लेकिन इनको आ ही नहीं रहे हैं। अब मैं इनके लिए दूसरा नाइट सूट निकाल के लेके आई हूँ। अच्छा फ्रेंड्स, कई लोगों ने मुझसे ये चीज़ कही भी थी कि तुम्हारे ना बड़े लड्डू गोपाल जी ऐसा लगता है जैसे बड़े हो गए हैं, मतलब भारी लगने लगे हैं। और आज मुझे वो फील भी हो रहा है कि हाँ लग रहा है इनका जो है वेट बढ़ गया है, इनको वो नाइट पोशाक आई ही नहीं। तो क्या आप में से ऐसा किसी के साथ हुआ है कि लड्डू गोपाल जी की हाइट या वेट बढ़ गया हो? मुझे कमेंट में ज़रूर से बताना। तो फ्रेंड्स लड्डू गोपाल जी तो रेडी हो चुके हैं, अब हम अपनी लाडो को भी आ, सुलाने की तैयारी करते हैं। तो तो हमारी लाडो को देखिए कितनी मुस्कुराहट आ रही है, क्योंकि मैं कन्हैया से कह रही थी कि तुम मोटे हो गए हो, तो हमारी लाडो को बहुत मुस्कुराहट आ रही थी सुन सुन के। तो बस इनके भी हम जो हैं बाल और ये जो भी मंगलसूत्र वगैरह इन्होंने पहना है ये हटा देते हैं। और फ्रेंड्स ये पहना हुआ है मेरी लाडो ने काफ्तान, तो ये काफ्तान ड्रेस मुझे बहुत अच्छी लगती है वूलन में, और मैंने ये घर पर ही बनाई थी बिना क्रोशिया बिना सिलाई के, आप देख सकते हैं। तो बस उसकी ऊन की मैंने चोटियाँ तैयार करके उसको मैंने सिल दिया था।
तो लाडो की चूड़ियाँ और ये वस्त्र चेंज कर देती हूँ मैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए हमने लाडो के वस्त्र चेंज कर दिए हैं और इनको भी ये गर्म पैंट मैंने पहना दी है। और देखिए कितनी अच्छी लग रही है हमारी लाडो रानी। सच में बता रही हूँ फ्रेंड्स, दोनों का ही सेट बना हुआ था ड्रेस का और दोनों ही एक जैसी ड्रेस पहना करते थे, लेकिन लड्डू गोपाल को तो वो ड्रेस आई ही नहीं। तो पहले हम करेंगे राधा रानी और बड़े लड्डू गोपाल की सेवा, उसके बाद हम अपने छोटू से लड्डू गोपाल की सेवा करेंगे। तो यहाँ पर मैं कर रही हूँ इत्र से मालिश। तो फ्रेंड्स आप घी से या फिर ऑयल से भी कर सकते हैं, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि घी या ऑयल जब हम इस्तेमाल करते हैं ना, उनको सुला देते हैं तो उन वस्त्रों में, उनके जो भी हमने बिस्तर लगाए हुए हैं उनमें ना उसकी स्मेल रह जाती है। तो मुझे इत्र से मालिश करना अच्छा लगता है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे हमने इनका बेड तैयार कर दिया है और ये मैंने गरम चादर इनके लिए बिछा दी है। तो बस अब हम इनको लिटाने की तैयारी करेंगे, फिर हम इनके चरणों की भी सेवा करेंगे थोड़ी सी। तो यहाँ पे देखिए हमारे लड्डू गोपाल और राधा रानी आ चुके हैं और हमने इनको लिटा दिया है। अब फ्रेंड्स हम इनके चरणों पर भी थोड़ी सी इत्र की मसाज करेंगे। तो फ्रेंड्स हाँ, मैं आपसे कह रही थी कि ऑयल से या घी से मालिश मैं उस समय करती हूँ जबकि मुझे इनको थोड़ी देर बाद स्नान कराना होता है। और आप लोग कहेंगे तो वो वीडियो भी मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। तो फ्रेंड्स लेकिन सुलाते समय ना मैं इत्र से मालिश करती हूँ। बस आपको ध्यान ये देना है कि सर्दियों में आप जो भी इत्र का यूज़ करें वो ठंडे इत्र नहीं होने चाहिए, ठीक है। तो जैसे चंदन का इत्र या फिर खस का इत्र जो होता है ना, ये काफ़ी ठंडे होते हैं और इन्हें हम गर्मियों में ही इस्तेमाल करते हैं। तो बस चरणों पर थोड़ी सी इत्र सेवा देंगे। और देखिए राधा रानी के चरण कितने प्यारे लग रहे हैं। तो लड्डू गोपाल और राधा रानी दोनों को ही मैंने चांदी की पायल पहना रखी है और ये पायल मैं कभी भी उतारती नहीं हूँ। हाँ, जब थोड़ी सी काली पड़ जाती है तो बस इनको मैं धुलने के लिए उतार देती हूँ। तो बस देखिए सर पे हाथ फेर के और उनको जो है प्रणाम करके उनके चरणों में, और अब हम इनको इनकी रज़ाई उड़ा देंगे। तो फ्रेंड्स इस रज़ाई को मैंने भरवाया था, इसमें रुई अंदर से जो रुई होती है वो भरी हुई है। और ये जो बेड है ना, आप बेड का सिराना देख रहे हैं ना, तो उसी कपड़े के मैचिंग की मैंने इनकी रज़ाई भरवाई थी और काफ़ी गर्म रहती है ये रज़ाई। तो बस ये तो सो चुके हैं, अब हम करते हैं अपने छोटे लड्डू गोपाल की सेवा। तो थोड़ी सी यहाँ पर गुलाब की पंखुड़ी पड़ी थी, वो मैंने हटा दी है और अच्छे से क्लीन कर दिया है उस जगह को। तो फ्रेंड्स मंदिर में भी मैंने देखिए गर्म कपड़ा बिछा के रखा है जिससे कि ठाकुर जी को गर्माहट लगे। और अब हम इनके वस्त्र चेंज कर देते हैं और इनको भी हम जो है नाइट सूट पहना देते हैं। तो ये छोटा सा एक स्वेटर मैंने बनाया था इनके लिए और ये पैंट और उसके साथ की कैप।
तो ये लग चुका है इनका यहाँ पे बेड। तो बेड पे मैंने वही शनील वाली चादर बिछा दी है और पिलो पर भी मैंने कवर चढ़ाया हुआ है। साथ में इनकी ये है रज़ाई। तो इसमें भी फ्रेंड्स मैंने रुई भरवाई हुई है और ये ये वाली रज़ाई तो मैंने घर पर ही तैयार की थी इनकी। तो बहुत अच्छी है ये रज़ाई और ऊपर की तरफ मैंने इसमें गोटा लगा दिया है। और ठाकुर जी भी देखिए नाइट सूट पहन के अपना आ चुके हैं सोने के लिए। तो कितने क्यूट लग रहे हैं छोटे से। तो सबसे पहले हम रख देंगे इनके पास एक लोटे में जल भर के, जिसमें कि मैंने तुलसी पत्र डाल दिया है। और इसके ऊपर अब हम एक छोटी सी प्लेट ढक देंगे जिससे कि जल खुला ना रहे और एक छोटी सी ग्लासी रख देंगे। तो इनको जब भी पीना होगा रात में तो ये पी सके। और अब हम इनके पास एक या दो अष्ट सखी इनकी खड़ी कर देंगे, जो कि इनको थोड़े से भजन सुनाएंगी और नृत्य करके दिखाएंगी। तो बस इस तरह से इनकी सेवा हो जाएगी। और देखिए कैप लगा के बैठे हैं, कितने प्यारे लग रहे हैं। तो बस अब हम इनकी इत्र से मालिश करेंगे। फ्रेंड्स, इत्र से मालिश करने से प्रभु तो खुश होते ही हैं, साथ ही हमारे हाथों में भी खुशबू रह जाती है और रात में ना हमारा कमरा भी महकता रहता है, जिसकी वजह से ना हमारे को ना नींद बहुत अच्छी आती है। और क्योंकि ठाकुर जी भी सारा दिन बैठे-बैठे थक जाते हैं और जब हम हल्की सी भी मालिश कर देते हैं ना उनकी, तो बहुत अच्छा लगता है उनको। तो बस हाथों में थोड़ा सा झूला झुला दें, एक कोई लोरी सुना दें, इस प्रकार से हमें अपने लड्डू गोपाल को सुलाना चाहिए। तो रात में ज़्यादातर ना मैं श्री कृष्ण गोविंद हरे मुरारी हे नाथ नारायण वासुदेवा इसी मंत्र को बोलती रहती हूँ और इनकी सारी सेवा कंप्लीट हो जाती है। तो देखिए कितने क्यूट लग रहे हैं और कहीं से भी नहीं लग रहा कि इनकी आंखों में अभी नींद है। लेकिन अब क्योंकि सोने का समय हो चुका है तो हम इनको लिटा देते हैं और तीनों की ही सेवा करने में मुझे 10 से 15 मिनट लगते हैं फ्रेंड्स। तो ठाकुर जी सो चुके हैं, अब हाथ के नीचे हम एक पिलो लगा देते हैं और उनकी रज़ाई उनको उड़ा देंगे और इनके मंदिर की लाइट कर देंगे बंद। तो ये है इनका इवनिंग टू नाइट रूटीन। तो फ्रेंड्स कमरे में नाइट बल्ब जलता रहता है और तो ठाकुर जी हमारे सो चुके हैं। तो कैसा लगा आज का वीडियो आपको ज़रूर बताएं। वीडियो का करती हूँ मैं यहीं पर एंड, मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में।